सावन का महीना शुरू होते ही सारे त्यौहार शुरू हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी नज़दीक ही आ रही है राखी का त्यौहार। तो राखी के त्यौहार में अपने भाई को भी बना के खुश कीजिए, अपने भाई को हेल्दी रखिए और एकदम यूनिक तरह की मिठाई खिलाइए जो बाज़ार में भी नहीं मिलती, क्योंकि इसमें आपका प्यार भरा है ना भरपूर। आप प्रेम से बनाएंगे तो वो प्रेम से ही मिठाई खूब ही अच्छी बनेगी। तो आज हम बनाएंगे mysore paak, वो भी हम बेसन से नहीं बनाएंगे। आप वीडियो को एंड तक देखिए और एक एक टिप्स फॉलो कीजिएगा, तो उस हिसाब से बनाएंगे तो आपकी जो मिठाई है बहुत ही अच्छी बनेगी। तो आइए शुरू करते हैं मेरे साथ rakhi special mysore paak की रेसिपी। ये रेसिपी अच्छी लगे तो फटाफट लाइक और कमेंट ज़रूर कर देना। तो इसके लिए सबसे पहले हमको चाहिए नारियल का बुरादा। यहाँ मैंने दो सौ से ढाई सौ ग्राम नारियल का बुरादा, साथ में ही मैंने चार से पाँच टेबलस्पून मिल्क पाउडर लिया है। दो कटोरी मैंने लिया है शुगर, वो कटोरी मैंने पानी वाली ली है ना, वही नाप लिया है। साथ में ही हम बनाएंगे देसी घी से, तो यहाँ देसी घी या वनस्पति घी दोनों ले सकते हैं, पर मैं राखी के लिए बना रही हूँ तो मैं देसी घी का ही यूज़ करूँगी। ये मैंने एक कटोरी पानी ली है। यहाँ पर मैंने पिस्ता की कतरन कर दी है, वो लूँगी गार्निशिंग के लिए, और साथ में ही इलायची पाउडर, जिससे टेस्ट बहुत ही अच्छा है मिठाई में। यहाँ पर सारी तैयारी हमको पहले से ही कर देनी है, क्योंकि जल्दबाजी में करेंगे तो आपका mysore paak ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पर मैं Asahikasei की cookingsheet ले रही हूँ। ये हर एक घर में होना चाहिए, बहुत ही काम लगता है फ्रेंड्स। तो अपने घर में ये ज़रूर रखिए, अपने किचन को इसकी बहुत ही ज़रूरत रहती है। तो यहाँ पर मैंने एक टीन ले लिया है तीन इंच का, और उसको मैंने cookingsheet से कवर कर लिया है ताकि हमारा mysore paak कहीं से भी चिपके नहीं और निकालने में भी बहुत ही आसानी रहे। तो चलिए चलते हैं Flora's Kitchen की तरफ। आज आपको मल्टीटास्किंग काम करना है, इसलिए मैंने दो गैस चढ़ा दिए हैं, आपको भी ऐसे ही करना है। एक पर घी गरम करने रख दिया है और दूसरी कढ़ाई में मैं चाशनी बनाऊंगी। तो चाशनी बनाने के लिए अच्छी तरह से इसको मीडियम गैस पर चलाते रहे। थोड़ी देर में आपकी चाशनी बनके तैयार हो जाएगी। यहाँ लगभग होने आई है चाशनी, एक बार हम चेक कर लेते हैं। चाशनी हमको एक तार की बनानी है, आप देख लीजिए ऐसी ही होनी चाहिए। तो ये परफेक्ट है। हमारा नारियल का बुरादा जो था ना, उसके अंदर हम मिला देंगे मिल्क पाउडर और अच्छे से इसको मिक्स करने के बाद इसमें ऐड करेंगे चाशनी के अंदर और कंटिन्यूसली हम चलाते रहेंगे। इस बात का खास ध्यान रखना है कि आपको गैस की फ्लेम एकदम स्लो रखनी है, घी वाली भी और ये वाली भी, और धीरे धीरे करके सारी चीज़ें मिलानी है, एक साथ आपको नहीं मिलानी है। तो ऐसे करके चाशनी में मिक्स कर दीजिए बुरादा। ये हमारा बुरादा मिक्स हो गया है। तो इसको दो से तीन मिनट तक अच्छे से इसको चलाएंगे।
और अब हम ऐड करेंगे इसके अंदर धीरे धीरे करके गरम घी ऐड करेंगे। तो एक कड़छी से ले लीजिए जिससे आपके हाथ जले नहीं। तो धीरे धीरे करके हम घी डालेंगे और इसको चलाते रहेंगे जब तक ये घी एब्जॉर्ब ना कर ले। ये एब्जॉर्ब हो गया है, फिर से हम गरम घी डालेंगे इसके अंदर, फिर से हम इसको चलाएंगे। ये प्रोसेस हमको एंड तक करनी है जब तक आपका घी ख़त्म ना हो जाए। तो ऐसे ही करके आप बनाएंगे तो आपकी जो है mysore paak एकदम जालीदार और बढ़िया सा बनेगा। तो धीरे धीरे करके फ्लफ़ी होने लगा है, आप देख सकते हैं। बाकी का घी है वो भी ऐड करते रहेंगे। थोड़ी ही देर में आप देखेंगे कि आपका जो मिश्रण है बहुत ही स्मूथ हो गया है, एकदम फ्लफ़ी हो गया है। अब आप गैस की फ्लेम बंद कर दें और साथ में ही मिला दें इलायची पाउडर। इलायची पाउडर मिलाने के बाद अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लें और जो हमने टीन तैयार किया था ना, वो टीन के अंदर हम ऐड कर देंगे ये पूरा मिश्रण। जब भी आप टीन में मिलाओ तो इस बात का खास ध्यान रखना है कि आपको टीन के अंदर दबाना नहीं है, प्रेशर नहीं करना है, सिर्फ हल्के हाथ से सेट कर लेना है। ऊपर से आपको गार्निशिंग करना है, आप काजू बादाम से भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने पिस्ता की कतरन ली है क्योंकि वाइट के साथ ये कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। आपकी गार्निशिंग हो जाए तो तुरंत ही आपको इसको कट कर देना है। तो यहाँ पर मैंने शार्प वाला नाइफ़ लिया है, उससे मैं कट करूँगी नीचे तक। तो आपको ऐसे ही करके कट लगाना है। आप चाहे वैसे शेप में कट कर सकते हैं, स्क्वायर में भी कर सकते हैं, रेक्टेंगल भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैं लंबा वाला कट करने वाली हूँ क्योंकि हमारी मिठाई यूनिक तरह से दिखने में भी हो और खाने में भी हो। तो यहाँ पर मैं लंबे लंबे कट ही कर रही हूँ और इधर से बीच में से सिर्फ एक कट लगाऊंगी और हमारी mysore paak सेट होने रख देंगे हम। ऐसे ही नॉर्मल टेम्परेचर पर ही आपको रखना है। नॉर्मल टेम्परेचर में आप रखेंगे तो इसका कलर भी आपको चेंज मिलेगा टेम्परेचर से सेट होने के बाद। आधे घंटे के बाद हमारी जो मिठाई है सेट हो चुकी है। अब हम इसको टीन से अलग कर देंगे। ये cookingsheet ली है ना, उसका बहुत फ़ायदा है, इसे आसानी से आप निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक प्लेट पे रख रही हूँ और जो कट लगाने बाकी है थोड़े थोड़े से वो भी हम लगा देंगे। ये देखिए बहुत आसानी से कट हो रहे हैं इसके। तो ऐसे ही करके हम सारे कट फिर से लगा देंगे और इसको अलग अलग कर देंगे। तो यहाँ पर सारी हमारी मिठाई बनके तैयार हो गई है। आप देख सकते हैं ऊपर से और बीच का कलर दोनों डिफरेंट दिख रहा है और इसमें जाली भी पड़ी है और ऊपर से भी लुक इसका बहुत ही अच्छा आ रहा है। तो आइए अब हम इसको सर्विंग प्लेट में सर्व करने रख देते हैं। तो यहाँ पर मैं एक प्लेट लूँगी, उस पर एक एक करके मिठाई रख दूँगी। ऐसे करके आपको सारी मिठाई सेट कर देनी है।
ये देखिए सेट हो चुकी है, हमने सर्विंग प्लेट में भी निकाल दी है। मैं एक पीस आपको तोड़ के भी दिखा रही हूँ कि कितनी आसानी से टूट भी जाती है और कितनी अच्छी अंदर से भी लग रही है। बाज़ार में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं ऐसे डेकोरेटिव डब्बे जो आप ला सकते हैं और उसी में आप मिठाई भर के अपने भाई को खिला सकते हैं और उनके घर आसानी से ले जा सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी राखी की तैयारी हो चुकी है, हमारी मिठाई भी बन चुकी है और डब्बा भी हमारा तैयार हो गया है पैक होके। तो इस रक्षाबंधन पर आप ये मिठाई ज़रूर अपने भाई के लिए बनाइएगा। मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कीजिएगा। तो मैं फ्लोरा आपसे फिर मिलूंगी अगले मंगलवार को एक नई इजी और हेल्दी रेसिपी के साथ। Thanks for watching.